Happy birthday to you.
नमस्कार, जय श्री कृष्णा, श्री राधे। बहुत स्वागत है आप सबके इस खास कार्यक्रम ज्योतिष दिशा, और मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और आज जो लेकर के आए हैं हम आप सबके लिए, ये जो चीज है, आज जो लोग पैदा हुए हैं इन लोगों के लिए एक अपने आप में बहुत अलग तरह की शक्ति का दिन है, क्योंकि आज आप सबको पूरी जानकारी हम ये देने वाले हैं कि आप सब आज से लेकर आने वाले 16 सितंबर 2019 तक कैसे जिएं, क्या उपाय करें। और आज अगर आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो आपके लिए भी हम कुछ न कुछ लेकर के आए हैं। आपको हम बताएंगे स्पेशल रूप से क्या उपाय करके पूरे वर्ष पति पत्नी एक दूसरे के रिश्तों को सम्मान दें, एक दूसरे के प्रति सम्मान का भाव रखें और अपनी मैरिड लाइफ को एंजॉय करें। तो ये सारी जानकारियाँ एक साथ हम आप तक लेकर के आए गए हैं। तो आइए अब शुरुआत करते हैं और बताते हैं पहले ग्रहों की स्थिति। आज जब सूर्योदय हुआ तो उस दौरान सूर्य बुध सिंह राशि में थे, बृहस्पति और शुक्र तुला राशि में, चंद्र शनि धनु में, मंगल केतु मकर में और राहु कर्क राशि में। यही सारे ग्रह एक साथ मिलकर के और निर्धारित कर दिए कि आपका आने वाला पूरा साल कैसा जाएगा। चंद्रमा मूल नक्षत्र में है जिसका स्वामी केतु होता है। तो आज का जो वर्षफल आपका तैयार हो रहा है ये केतु की दशा के साथ जुड़ करके तैयार हो रहा है। मतलब अगर आपकी कुंडली कहीं से भी मंगल और केतु से प्रभावित है, आपका लग्न लग्नेश राशि राशि इसके साथ कहीं ना कहीं जुड़े हैं, तो ये वर्ष आप पर विशेष असर डालेगा, डाल सकता है। सबसे पहले आपकी शिक्षा। दिनांक 17 सितंबर को अगर आप पैदा हुए हैं तो आने वाले वर्ष में आप शिक्षा में बड़े फैसले लेंगे। अक्टूबर नवंबर लगभग बीच से बीच शिक्षा के क्षेत्र में आपकी उन्नति आस पड़ोस देखेगी। जो एग्जाम दिया होगा गजब धुआंधार रिजल्ट आएगा। एक अलग तरह से आपकी प्रसन्नता दिखाई देगी।
दिसंबर जनवरी में स्वास्थ्य को लेकर के परेशान रहेंगे, जिसकी वजह से शिक्षा भी प्रभावित होगी। होली के आसपास में आपको जगह बदलने के लिए मजबूर किया जा सकता है, तो आपको बहुत सावधान होकर के अपनी शिक्षा और अपने व्यवहार में सामंजस्य बैठाना होगा। अगर आप दिनांक 17 सितंबर को पैदा हुए हैं और व्यापार करते हैं तो व्यापार के क्षेत्र में भी थोड़ी सी उठापटक आपको देखने को मिल जाएगी। इस उठापटक भरी जिंदगी में व्यापारिक उठापटक के साथ आप एडजस्ट नहीं कर पाएंगे। लगभग मान करके चलें कि नवंबर से लेकर पूरा फरवरी महीना आपके फैसलों के कारण व्यापार में बहुत कष्ट देने वाली है। विचार कुछ करेंगे, हो कुछ जाएगा, समझेंगे कुछ, रिजल्ट कुछ मिलेगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से फरवरी के बाद की स्थिति अच्छी जाएगी और फिर जो आपके फैसले होंगे वो धुआंधार पॉजिटिव आ जाएंगे। ये पॉजिटिविटी ही आपकी शक्ति बनेगी। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में नवंबर महीना और दिसंबर महीना अच्छा रहेगा, इसमें आपके फैसले ठीक ठाक जाएंगे। बॉस के साथ तालमेल भी अच्छा हो जाएगा। महिला बॉस जो मिलने वाली है वो आपके लिए बहुत बड़े सौगात लेकर के आएगी अगर आप 17 सितंबर को पैदा हुए हैं तो। ये भी एक बहुत अच्छा प्रभाव है आपके लिए, जो मैं यही कहूँगा कि मज़ेदार है। अगर आप 17 सितंबर को पैदा हुए हैं तो प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए मार्च के बाद एक और बिग गुड न्यूज़ वेट करेगा। विदेश से जुड़ा अवसर खुल जाएगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए अक्टूबर नवंबर में भी प्रमोशन की गुंजाइश रहेगी और उसके बाद फरवरी से लेकर के जून तक गुंजाइश रहेगी 2019 में। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए बॉस के साथ तालमेल अच्छा बिठाने के लिए बहुत अथक प्रयास करना पड़ेगा, क्योंकि आपके कोलीग्स वगैरह कृष्ण पक्ष में आपको परेशान करेंगे। मैरिड लाइफ, मैरिड लाइफ में उठापटक जारी रहेगा अक्टूबर महीने के मध्य से लेकर के और दिसंबर महीने के मध्य तक। इसमें पत्नी पति के बीच में दरार इतना गहरा हो सकता है कि सेपरेशन की नौबत आ सकती है। दिसंबर महीने में बड़ों का हस्तक्षेप होगा, जो कि आपके दाम्पत्य जीवन को सुचारू ढंग से चलाने में मदद करेगा।
कोई महिला मित्र आपकी दाम्पत्य जीवन को छिन्न भिन्न करने के लिए आ सकती है, चाहे आप महिला हो या पुरुष हो, अगर आप 17 सितंबर को पैदा हुए हैं तो। Love Life, Love Life के मध्य में कोई स्थिति गड़बड़ नहीं है, लिहाजा आप अपने प्रेमी जीवन को जी सकते हैं और लेकर के आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपकी शादी नहीं हो रही है और आप किसी से बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे हैं, या जैसा अभी हमने बताया कि मैरिड लाइफ अच्छी नहीं चल रही है, तो दिनांक 19 नवंबर को एक विशेष यज्ञ का आयोजन हम करने जा रहे हैं। इस विशेष यज्ञ में आप सम्मिलित हों, पति पत्नी मिलकर सम्मिलित हों, या अगर शादी नहीं हो रही है तो इंडिविजुअल सम्मिलित हों और इस महायज्ञ का लाभ उठाएं। आइए देखते हैं उसकी एक झलक। नमस्कार। माता पिता का दर्द, एक ऐसा दर्द जो उनके बच्चे के अविवाहित होने पर या शादी योग्य होने पर भी शादी ना होने पर होता है। इस दर्द को आपका एस्ट्रो फ्रेंड दिल से महसूस करता है। तभी तो आप सबके लिए एक ऐसा मुहूर्त चुन करके लाया है जब आपके जीवन में प्रारब्ध के आधार पर प्राप्त अविवाहित योग को भी भंग किया जा सकता है। जानते हैं क्या है मुहूर्त? 19 नवंबर 2018, दिन सोमवार, तुलसी विवाह का दिन। आप सबका स्वागत करते हैं ऐसे सभी लोग, लड़के और लड़कियां जो विवाह के योग्य हो चुके हैं, सक्षम हैं और फिर भी शादी नहीं हो रही है। देर ना करिएगा, तुरंत कॉल करिए जो नंबर्स आपके सामने चल रहे हैं और अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवाइए। धन्यवाद।
जय श्री राधे। AstroFriend Santosh Santoshi ji के द्वारा जन कल्याण और प्राणियों के खुशहाल जीवन के लिए एक महायज्ञ का आयोजन किया जा रहा है। इस महायज्ञ में हर एक हवन कुंड पर एक ब्राह्मण द्वारा आपकी कुंडली के ग्रहों के अनुसार मंत्र जाप और आहुति की व्यवस्था होगी। हमारा उद्देश्य जन कल्याण के साथ साथ राष्ट्र निर्माण और कल्याण भी है, जिसके लिए अलग से कुंड और ब्राह्मण निर्धारित किए जाएंगे जो संतोषी जी के मार्गदर्शन में मंत्र जाप करेंगे। इस आयोजन का हिस्सा बनने के लिए आप हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल और व्हाट्सएप के द्वारा पूरी जानकारी ले सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। हमारे नंबर्स हैं nine five six zero four four seven zero zero zero, nine nine one zero two nine one eight five zero, nine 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 zero two four zero nine nine. Delhi और एनसीआर में रहने वालों के लिए खुशखबरी, आप अपना रजिस्ट्रेशन हमारे कार्यालय पर आकर भी करा सकते हैं। हमारा पता है B thirty five G M one, Shalimar garden extension two, Sahibabad, Ghaziabad, Uttar Pradesh. यज्ञ के लिए रजिस्ट्रेशन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा।
तो देखा आपने कि किस तरह से आप भी इसमें सम्मिलित होकर के लाभ पा सकते हैं। बीमारी, आइए बीमारी के विषय में बता देते हैं। बीमारी की स्थिति थोड़ी सी डावाडोल रहेगी, मतलब बीमारी बढ़ सकती है। हो सकता है कि आपका प्रभाव एकदम से ना पड़े। ऑपरेशन सर्जरी की भी संभावना 60 प्लस एज वालों को हो सकती है। इससे बचने के लिए आपको थोड़ा सा अपने ऊपर प्रभाव जमाना पड़ेगा। उपाय क्या करना है बता देते हैं। तीन पीपल के पौधे और एक बरगद का पौधा किसी पब्लिक प्लेस पर लगा दीजिएगा। नॉनवेज छोड़ दीजिएगा, शुभ होगा। अगर आज आपके शादी की सालगिरह है तो आपके लिए उपाय हम बता देते हैं। किसी सुहागन को कुछ श्रृंगार की सामग्री दान करें और पति पत्नी मिलकर किन्हीं तीन लोगों को खाना खिला दें। बस इतना सा करिए और आनंद उठाइए। दिनांक 19 तारीख से आप हमसे गाज़ियाबाद में मिल सकते हैं आने वाले एक सप्ताह तक, और पटना रांची वाले फटाफट अपॉइंटमेंट बुक कर लें। नमस्कार, श्री राधे। के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।